जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव। सावन का आखिरी मंगलवार और साथ में ही जो भी सुहागन महिलाएँ इस बार मंगला गौरी का व्रत जिन्होंने उठाया था और जो कर रही थी, उसका उद्यापन का दिन। सावन का मंगलवार बहुत ही ज़्यादा विशेष होता है, इसलिए कि हम जब सोमवार के व्रत रखते हैं तो उसके अगले दिन ही हम माँ पार्वती के लिए मंगला गौरी का व्रत रखते हैं। अब मंगला गौरी का व्रत और आखिरी सावन का ये मंगलवार तो इस दिन ऐसा खास क्या उपाय करें जिससे कि हमारा जो व्रत रख रहे थे उसका हमें फल प्राप्त हो सके। तो सबसे पहले जैसे कि सावन का आखिरी मंगलवार है तो आपने पूजा आराधना करी होगी, बहुत ही विधि विधान से कई सारे उपाय किए होंगे, मगर आपने माँ पार्वती से एक चीज़ नहीं मांगी होगी तो आप उसे मांगिए कल के दिन ज़रूर से ज़रूर। इसलिए कि आपने जो भी पूजा आराधना करी है ना, उसके लिए आप दिल से माँ से प्रार्थना करें कि हे माँ, मेरी पूजा आराधना आप स्वीकार करें, मेरे व्रत को आप स्वीकार करें, जिस भी प्रकार से मैंने पूजा आराधना करी, इसलिए कि मुझे इतना ज्ञान नहीं है, इतनी बुद्धि नहीं है और मैंने आपकी पूजा आराधना भक्ति करी है बहुत ही मन भाव से। आप मेरे भाव देखें और मेरे जीवन में चल रही किसी भी प्रकार की समस्या उसे दूर करें। और आपने साथ में वहीं बैठकर ओम नमः शिवाय मंत्रों का उच्चारण करना, कम से कम एक माला तो ज़रूर ही ज़रूर करें। साथ में ही इस सावन के पूरे महीने में जिन्होंने अभी तक श्रृंगार का सामान किसी को नहीं बांटा है, नहीं दिया है या माँ पार्वती को नहीं अर्पण किया, तो कल के दिन ज़रूर से ज़रूर श्रृंगार का सामान माँ पार्वती को, गौरा मैया को अर्पण करें, जिससे कि आप सदा सुहागन रहें। और साथ में ही कल आप हरी रंग की चूड़ियाँ पाँच जगह या सात जगह ले लें और ज़रूरतमंदों में ज़रूर से ज़रूर दें। और जैसे कि कल है अष्टमी, सुबह साढ़े नौ बजे तक अष्टमी तिथि रहेगी। जैसे सावन की अष्टमी तिथि बहुत ही ज़्यादा खास, वो भी मंगला गौरी व्रत के दिन, तो इस दिन आप हलवा ज़रूर बनाएं। जैसे कि हम कन्या पूजन करते हैं ना, तो हलवा बनाते हैं, माँ को भोग लगाते हैं, तो आप हलवा बना सकते हैं, खीर बना सकते हैं और उसका भोग आप माँ पार्वती को ज़रूर से ज़रूर लगाएं। और संभव हो सके ना तो आप छोटी छोटी कन्याओं को ज़रूर से ज़रूर खिलाएं। इसलिए कल आपने उद्यापन करना है मंगला गौरी व्रत का, तो उद्यापन करने के लिए ज़रूरी होता है कि आप कोई प्रसाद बनाएं, उसका भोग लगाएं और वो आप बांटें ज़रूर। बांटने से क्या होता है ना, आप जब वो प्रसाद बांटते हैं तो आपके जीवन में चल रही वो समस्या दूर होती है। तो कल के दिन ज़रूर से ज़रूर आप ये करें और आज ही से आप तैयारी कर लें। अब दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में आपको मान सम्मान प्राप्त हो, इज्जत प्राप्त हो, आपका यश फैले चारों तरफ, तो कल के दिन ज़रूर से ज़रूर आप किसी भी मंदिर में चले जाएँ और एक झंडा ज़रूर लगा के आएँ। आप झंडा आप कोई सा भी ले सकते हैं, ज़रूर से ज़रूर लगाएं, ये बहुत ही ज़्यादा शुभ रहेगा कल के दिन। और कल जैसे कि मंगलवार है, सावन का आखिरी मंगलवार, तो अब आपने हनुमान मंदिर भी ज़रूर जाना है। एक छोटा सा उपाय करना है, कल के दिन आप एक बीड़ा ज़रूर बना लें।
मीठा बीड़ा बनाना है, मगर हाँ ध्यान रखिएगा उसमें ग्लूकोन ज़रूर से ज़रूर डलवाएँ। आपने वो बीड़ा हनुमान जी को अर्पण करना है और संभव हो सके तो ना एक बीड़ा कल के दिन आप भगवान शिव शंकर और माता पार्वती को भी ज़रूर अर्पण करें। इसलिए कि जब आप इस तरह से करते हैं ना तो आपके दाम्पत्य जीवन में अगर कोई समस्या चले ना, उससे आपको निजात ज़रूर मिलती है। और कल संभव हो सके तो आप खुद भी पान खा सकते हैं, अपने पति को भी खिला सकते हैं और चाहे तो पति अपनी पत्नी को भी खिला सकते हैं। तो कल का दिन वाकई में बहुत ज़्यादा शुभ है, तो आप ये छोटी सी रेमेडी ज़रूर करें। और आपको एक चीज़ और बताऊं कि कल के दिन आप जो भी प्रसाद ले, जैसे कि मंगलवार को बूंदी का प्रसाद चढ़ता है, तो आप एक रेमेडी, एक उपाय ज़रूर से करें। अगर आपके ऊपर कर्ज बहुत ज़्यादा है, आप धन से जुड़ी समस्याओं से जूझ रहे हैं, उसे आप दूर करना चाहते हैं, तो ये उपाय खास आपके लिए कल के दिन है। सावन का आखिरी मंगलवार है, बिल्कुल मत भूलिएगा, कर लीजिएगा। जो मैं रेमेडी आपको कल के दिन बता रही हूँ वो खास आपने करना क्या, आपने करना है कि एक मिट्टी का मटका ले लेना है। जैसे मंगलवार का दिन है और जब भी हम मंगल ग्रह को जोड़ते हैं या उनकी कोई रेमेडी करते हैं तो हम मिट्टी से उनको कनेक्ट करते हैं। तो आपने एक मिट्टी का कलश ले लेना है, मटकी ले लेनी, ईजिली आपको मिल जाएगी। उस मटकी में आपने करना है क्या, बूंदी, बूंदी कल हनुमान जी को अर्पण होती है मंगलवार के दिन। आपने उस बूंदी से इस मटकी को अच्छे से भर देना है और इसके मुख को आपने लाल रंग के कपड़े से बांध देना है। इसके बाद आपने इस मटकी को ले जाकर किसी भी हनुमान मंदिर में जाके हनुमान जी को अर्पण करके आना है। ये उपाय कल के दिन बिल्कुल भी करना मत भूलिएगा, इसलिए कल सावन का आखिरी मंगलवार है। जीवन में अगर कोई समस्या है और उससे निजात पाना चाहते हैं तो ये उपाय ज़रूर करें और कल के दिन बंदरों को केला, चना, गुड़ ज़रूर से ज़रूर खिलाएं अपनी क्षमता अनुसार। तो ये छोटी छोटी सी रेमेडी कल के दिन करें, अपने जीवन को खुशहाल बनाएं। और हाँ, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सभी का भला हो सके। इसलिए छोटे छोटे से उपाय ज़िंदगी में अगर सही तरीके से, सही समय पे, सही घड़ी पे किया जाए तो बदलाव ज़रूर आता है। इसलिए कि एक उपाय आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। और कर्म अच्छे कीजिए, इसलिए कर्म अच्छे करते हैं तो आपको फल अच्छे ही मिलते हैं। कर भला तो हो भला, तो हमेशा दूसरों का अच्छा सोचें तो आपका स्वयं का अच्छा होगा। तो चलिए मुझे आगे दीजिए, फिर आते कुछ ऐसे खास ज्योतिष उपाय के साथ में। आप सभी को जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव।